अस्वाम लेकुम डियर सुदेंट्स आज हम रिमेनिंग पार्ट अफ हाइप्रिडिजेशन को कंप्लीट करेंगे कल हमने फर्स टाइप की बात की थी जो के हमारे पास थी स्टाइप से स्टार्ट करेंगे जो के हमारे पास होगी एस पी टू हाइप्रिडिजेशन जैसे कि अगें नाम से हमें पता चाहिए एक ऐसी टाइप आफ हाइप्रिडिजेशन है जिसमें एक एस और दो पी अटामिक अर्विटल्स आपस उसमें इंटर्मिक्सिंग करेंगे यानि के दर टाइप आफ हाइप्रिडिजेशन इन वीच वन एस एंड टू पी अटामिक अर्विटल्स इंटर्मिक्स तू फाम हाइप्रिड अर्विटल्स यह हमारे पास डेफिनेशन हो गई एस पी टू हाइप्रिड अडेशन की और एस पी टू हाइप्रिड अडेशन को हम एक्स्ट्रेम करेंगे विद अग्जेम्पल आफ एथीन जिसका फार्मूला होता है CH2 डबल बांड CH2 यानि आज हम अनसैचुरेटिड हाइट्रो कार्बन के स्ट्रक्चर को डिसकस करेंगे जो के हमारे पास एक्जेम्पल है इती है हम उथरप से करें के कल भी की जैसे हमने किया ता जो दोनों साइट पे कार्बस नहीं हमारे पास सेंट्रल एटम है कार्बन है कार्बन के ले हम सबसे फ़ह स्ट्रार्ट करते हैं बाइदा अलेक्ट्रॉमार्स क स्टामInय tuh पर कार्बन पहले जो दो स्टेप्स होंगे वो सेम होंगे जैसे के कल हमने किया था अगें हमें पता है कार्बन का अटामिक नमबर सिक्स है तो इसमें नमबर आफ अलेक्ट्रोंज भी सिक्स ही होंगे एलेक्ट्रोंइक कॉफिग्रेशन होगी 1s2,2s2,2px,1,2py,1 पर लास पे 2pz हमारे पास mt होगा और इसको कल भी हमने नाम दिया था इस वन इस दा ग्राउंड स्टेट आफ कार्बन जो के कार्बन की टेट्रा विरेंसी को चार्ड बांट को इसके नहीं कर तो सेम इसी तरह से जैसे कल भी हमने पढ़ा था एक जो अलेक्ट्रान वो का ये मूव करेगा फ्राम 2S2 2PZ तो ये हमारे पास electronic configuration change हो जाएगी 1S2 उसी तरह से 2S में एक अलेक्ट्रान रह जाएगा 2PX में आरड़ी एक अलेक्ट्रान था 2PY में भी एक अलेक्ट्रान था और अब 2PZ जो के पहले हमारे पास empty था अब इसमें भी एक अलेक्ट्रान आ गया और ये हमारे पास four unpaired ये half filled atomic orbitals हो गए अब ये mutual sharing से covenant bond बना सकते हैं जो कल भी हमने पढ़ा था और इसको हमने नाम दिया था this one is the excited state of carbon अच्छा हमने क्या कहा हमारे पास hybridization है sp2 और last one जो होगी ये हमारे पास होगी hybrid state 1s2 उसी तरह से ये हमारे पास इदर से 1s और 2P जो होगे ये आपस में intermix करेंगे definition में भी हमने यही बढ़ा लेकिन ये जो हमारे पास 2pz वाला atomic orbital होगा है तो हाफिर है तो जो है ना unpaired लेकिन ये कभी भी hybridization में हिस्सा नहीं लेगा क्योंकि जो हमारे पास hybridization है वो है sp2 यानि 1s और 2P अगर ये भी हिस्सा ले ले तो फिर तो difference ही नहीं होगा sp3 हो जाएगी ये भी हमारे पास लेकिन अगर हमारे पास इथीर है तो ये हमारे पास sp2 hybridization होगी और second bond तभी बनेगा जब ये जो हमारे पास 2pz वाला atomic orbital हो hybridization में हिस्सा नहीं लेगा तो जो hybridization के हिस्सा लैंगे उनमें character आजागा sp2 ये भी हो जाएगा sp2 और last one ये भी हो जाएगा sp2 और जिस में hybridization में हिस्सा नहीं लिए वह as it is होगा 2pz और 1s2 पास सिम लाइट और mist रहा हम ले और यह जो लास्ट वन स्टेट होती है इसको हम नाम देते हैं इस वन इस दा हाइडिर्ड स्टेट आफ कार्बन एकम अच्छा जी अब हमारे पास कार्बन टू टाइम है सेम लाइफ जैसे हमने लास्ट रिम पढ़ा था स्ट्रक्चर आफ ही थेल में तो उसमें भी हमारे पा रहे के जैसे हमने डाफिनेशन में भी पढ़ाता जो हमारे पास अटंक अर्बिटल होते हैं एक एस और साथ में इसका नाम है ऍटू कर इसके साथ म Hecraft ह्यूंकि Highland आप दि दहरिए गानांग एक एकस इसको हम नाम दे देहाँ by Three उन लास्वन ऐ हो होगा Un?, दो यह भी हम इस तरह से ड्रा कर लेंगे उसको नाम देते हैं रूपी वाई अकार्डिंग तूदाड डेफिनिशन आफ हाइब्रेडिशन ये हमारे पास तीनों के तीनों हैं Atomic Arbitals और जो Atomic Arbitals होते हैं ये आपस में Intermix होते हैं जिनकी Shapes और Energies different हैं हमें इनके Structure से भी नज़रा रहा है ये आपको इसमें Intermixing करेंगे और Equal Number आप Hybrid Arbitals बनाएंगे एक S और दो P है टोटल तीन है तो तीन ही Hybrid Arbitals बनेंगे और उनकी Shapes और Energies सेम होगी हम डिरक्ट तीन Hybrid Arbitals को ड्रा कर लेते हैं कल मैंने आपको एक अलग से Hybrid Arbitals ड्रा करके बताया था फिर मैंने बताया था स्मालर दोप को फार्दिसेक आफ कन्विनियंस हम ड्रा नहीं कर थे यानि के तीन Atomic कर रहे हैं तो हमारे पास तीन ही Hybrid Arbitals भी बन जाएंगे यह हमारे पास होगे Hybrid Arbitals अच्छा जी अगेन वही बात जो मैं आपको बता रहा था क्यूंके दोनों साइडों पे हमारे पास कार्वन है एक कार्वन के लिए अगर इस तरह से तीन Hybrid बनेंगे तो दूसरी के भी तीन ही बनेंगे इसको चाहे हम Vertically Draw करने चाहे होरिजेंटली ड्रा करने इसमें कुछ भी Problem नहीं है क्यूंके हमारा Board इस चाहे हम इसको ज्यादा Convenient है हम इसको Horizontally Draw करने इस तरह से भी करने तो फिर इसके उपर एक Draw करना पड़ेगा जो के थोड़ा Board में ड्रूस करना मुश्किल होगा अच्छा जी दोनों कार्बन के लिए हम तीन तीन hybrid orbital जोनों साइटों पे ड्रा करते हों फाइंटल स्ट्चर हमारे पास बनेगा वान टू एंड इस वान इस थर्ड हाइबिड आर्बिटल इसे को हमने और इसेंटली ड्रा कर दिया और यह हो गया एक कार्बन के लिए ले ल इसका मतलब यह हुआ वो इस ट्रक्चर के उपर प्रपेंडिकलर रहेगा उसने हाइबिडेशन में हिसार नहीं लिया तो हम उसको क्या करते हैं पर पेंडिकलर इसके उपर ड्रा कर लेते हैं इसको मैं तोरह सा नीचे करते हूं ताकि उपर वनों के साथ कुछ तो हमने तीन तीन हाइबिड आर्बिटर्स को ड्रा कर लिया तोरह सा डिफिंशियेट करने के लिए जो टूपी जी है जो के जी एक्सिस के रांग है जिसने हाइबिडेशन में हिसा नहीं लिया उसको डिफिंशियेट करने के लिए हम थोड़ा डिफरंट कलर से ड्रा कर ल तो इसकी शेप भी चेर्श नहीं होगी यह उसे तरह से प्रपेंडिकुलर राजेगा दोनों के उपर अच्छा जी अब हम क्या करेंगे यह हमारे पास हैड ऑन ओवर लैपिंगो की अगें यह हमारे पास बन देगा सिग्मा बांड और यह जो हमारे पास दोनों साइडों पे लिखना चाहें तो यह हाइडोचन एक अलेक्ट्रान वह आजेगा वान एस वन में और इसकी शेप होती है स्पैरिकल फिसका मतलब यह हुआ एक हाइडोचन आकर इधर अटैच हो जाएगी यह हमारे पास फाइनल स्ट्रेक्चर बन जाएगा यानिके जो हमारे पास स्ट्र चाहए जाएगा फास हैड यह से बना है तो यह स्टूरायखना कहुंगा को यह संप अतैया हमारे पास वाइप्ड़ान से हाईजर हए वाइस पास सब्सक्रा से और यह होगी यह उसके बाद हमारे बात कर लेते हैं जो हमारे पास है type of hybridization जिसका नाम होगा SP hybridization SP hybridization के अंदर नाम से ही पता चार रहा है मैं definition नहीं लितूँगा एक S atomic orbital होगा और एक ही P होगा और यह मिलके hybrid orbitals मनाएंगे यानि 1 S और 2 जगात पी 1 ही आजएगा अगेन इसके electronic configuration में जो ground state है वह उसी तरह से होगी जो हमारे पास excited state होगी इससे हम start कर रहे हैं क्यूंकि इसमें थोरा सा जीने जा रहा है यानि के carbon की second one state हम लिख लेते हैं जिसमें एक electron आके move कर चुका है from 2S atomic orbital 2P x1 2P y1 और 2P z में भी एक electron आ चुका है यह direct हम ने इसके निखली excited state अच्छे जी अब हम last one इसकी लिखेंगे hybrid state तो हमारे पास जो hybridization है यह हमारे पास है SP hybridization यानि के एक S और 1P हिसा लेगा ना ही 2P y इसमें इन्वाल होगा hybridization में ना ही 2P z होगा इसमें 2P z था इसमें 2P y भी हो गया और 2P z भी हो गया जो hybridization में हिसा लेंगे उनको हम लिख लेंगे उसी sense में बाकी as रिज रहेंगे 1S2 ने हिसा नहीं लिया उसको उसी तरह से 2S और 2P x मिलेंगे तो SP hybridize और यह भी SP hybridize इसने हिसा नहीं लिया यह भी 2P y की ही उसी तरह से रह जाएगा अपनी original farm में और यह 2P z अपनी original farm में और इसको हम नाम देते हैं hybrid state अच्छा जी अगेन हम उसी तरह से जैसे इस तरह से इसको भी ड्रा कर लेते हैं यानि 1S और 1P तो यह हमारे पास 1S और 1P बिलेगा तो दो आटामिक मिल रहे हैं तो दो ही हमारे पास hybrid भी बनेंगे यानि के यह हमारे पास है atomic orbitals और यह हमारे पास है hybrid orbitals अच्छा जी फाइनली हम structure इस तरह आएंगे इसका भी ड्रा कर लेते हैं फाइनली जो हमारे पास structure बनेगा पहले नमबर पर दोनों साइड़ों के carbons हैं सो यह जो हम एक्जैम्पल की बात कर रहे हैं यह हमारे पास है एक्जैम्पल आफ इथाई और इसका formula होता है CH triple bond CH अच्छा जी दोनों साइड़ों पे carbon हैं तो एक carbon के दो hybrid बने हैं साइड वाले की भी ड्रा कर लेते हैं और राइफ साइड वाले जानी दोनों कार्बन के इस तरह के दो-दो hybrid orbitals को हम ड्रा कर लेते हैं यह एक साइड पे होगे और यह हमारे पास दूसरी साइड पे होगे अब हमारे पास दो ऐसे atomic orbital हैं जिन्होंने hybridization में हिसा नहीं लिया जो hybridization में हिसा लेते हैं वो जाके उनकी शेप और energy चेंज होती है लेकिन क्योंके 2PY भी involved नहीं हुआ तो नाहीं की shape चेंज होगी और नाहीं की energy है वो चेंज होगी अपनी original farm में रहेंगे और इन दोनों क यह perpendicular farm में आजाएंगे अच्छा जी दोनों को हम ड्रा कर लेते हैं just example पहले number पे हमारे पास है y को पहले draw करने है z को कर ले यह हमने draw कर लिया 2PZ को same life जैसे हमने उपर भी draw किया था क्यूंके इसने hybridization में हिसा नहीं लिया लेकिन अब यह एक और बचा हुआ हुआ है 2PY इस इसने भी hybridization में हिसा नहीं लिया मैं साथ मिन के mention भी गर देता हूँ यह हमारे पास है 2PY जो hybridization में वाल्व नहीं हुआ इसको हम represent कर रहे हैं black marker से और जो हमारे पास red में है यह हमारे पास है 2PZ अगेर इसने भी hybridization में हिसा नहीं लिया अच्छा जी अब हम चेक करते के हैं यह जो हमारे पास head on overlapping होगी, तो head on overlapping की वज़ा से जो band बनता है, उसको हम हमेशा नाम देते हैं sigma band, उसके बाद हमारे पास यह जो red है, यह जाकर overlap करेगा, sidewise तो यह एक पाई बांड हमारे पास बन जाएगा, same इसी तरह से यह जो हमारे पास black है, जो के असल में 2PY है, यह आपस में overlap करेंगे, तो यह भी पाई बांड बना देंगे, यानि के एक sigma और दो पाई बांड जैसे के हमें structure के अंदर भी नजर आ रहा है, जो के उपर हमने इतायन का structure ड्रा किया हुगा है, तो इसको अगर हम bonding की फार्म में बनाना चाहें, तो अगेन इस तरह का हमारे पास structure आजएगा, अब space कब में तो मैं थोड़ा से इसको चोटा गरे के इदर बना देता हूँ, यानि के पहले नंबर पे हमारे पास, carbon एक साइड पे, और ये दूसरी साइड पे भी carbon हो गई, एक बान है सिग्मा, फिर दो बान है पाई, और साथ में इसके साथ भी एक hydrogen है, और इदर भी एक hydrogen अटैच होगी, ये हमारे पास होगी, SP hybridization, और इसमें हमने बिसक्स कर दिया structure आफ इताएं, ये लोग भी मैं थोड़ा असा सही करके बना दूँ, तांके आपके लिए कुछ confusion ना हो, ये हमारे पास हो गया, सो सुडेंट्स हमने SP2 hybridization की definition, और साथ में हमने structure आफ इताएं को discuss कर दिया, और साथ में हमने SP hybridization में structure आफ इताएं को discuss कर दिया, और ये हमारे पास जो hybridization का जो टापिक था ये complete हो गया, ओके जी सुडेंट्स, थैंक यू और अलाफिस,